Hello everyone, welcome in the channel Easy Easy Life. I am Nisha Arora. Today we are going to discuss about uh, Toru Dutt, who is a very prominent, very um, important writer, Indo-Anglian writer. Uh, इनके बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि बहुत छोटा एक लाइफ पीरियड इनका रहा है, इनकी लाइफ बहुत छोटी सी रही है जिसके अंदर इन्होंने इतना कुछ किया है, इतनी अच्छी अच्छी चीज़ों को इन्होंने क्रिएट किया है, सो that आज भी हम इसे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में इनको पढ़ रहे हैं, जस्ट because ये um, बहुत ही इम्पॉर्टेंट राइटर हैं। बहुत यंग एज में इनकी डेथ हो जाती है। She is Toru Dutt, बहुत ही ब्यूटीफुल सी लड़की हैं ये। इनके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं, इतनी प्यारी सी एक तस्वीर देख रहे हैं एक बहुत ही प्यारी सी लड़की की, जिसका नाम है तोरू दत्त, जिसकी बड़ी छोटी सी एज में एक डेथ हो जाती है। और ये जो पिक्चर है ये तोरू दत्त की बहन के साथ है इनकी तस्वीर, जिसका नाम है अरुदत्त। अरुदत्त जो है वो सबसे बड़ी हैं अपनी फैमिली में, मतलब बच्चों में। अरुदत्त के बाद इनका भाई आता है अब्जू दत्त, वो भी अनफॉर्चुनेटली जल्दी ही उसकी भी डेथ हो जाती है। और फिर है तोरू दत्त, इनकी भी अनफॉर्चुनेटली इनकी ये जो तीनों भाई बहन हैं एक एक करके थोड़े थोड़े टाइम बाद इस दुनिया से अलविदा कर कह जाते हैं। क्या चीज़ें हैं, क्या रीज़न है, वो हम बाद में डिस्कस अभी करने वाले हैं, तो आइए शुरू करते हैं। Toru Dutt, the inheritor of unfulfilled renown, is one of the most talented poetess in Indian Anglian literature, who writes in both English and French. जो मैं आपको बता रही हूँ कि तोरू दत्त जो है वो एक अपरिपक्व ख्याति की उत्तराधिकारिणी वाली इंडो एंग्लियन यानी इनहेरिटर ऑफ अनफुलफिल्ड रिनाउन, ये एक बहुत ऐसी कवियत्री रही हैं जिन्होंने इंडियन एंग्लियन लिटरेचर को, साहित्य को लिखा है। उनकी सबसे जो मोस्ट टैलेंटेड जो पोइट रहे हैं, पोइटस जो रही हैं, उनमें से ये एक हैं। और ये दोनों ही लैंग्वेजेस में लिखती हैं, इंग्लिश और फ्रेंच में। देखिए ये इंडिया से बिलोंग करती हैं। 1856 में इनका जो है वो बर्थ होता है, 4 मार्च 1856 को। एक और लाइन है, she is the pride of Indian womanhood. भारतीय नारीत्ववाद का ये एक बहुत गर्व है अपने आप में, इतना अच्छा इन्होंने लिखा है। 4 मार्च 1856 को इनका मनी कोटला स्ट्रीट, राम बागान, कोलकाता, बंगाल, यानी ब्रिटिश इंडिया का जो पार्ट था बंगाल, उसके राम बागान क्षेत्र में मनी कोटला स्ट्रीट पर जहाँ इनका घर है वहाँ पर इनका जन्म होता है। और देखिए अनफॉर्चुनेटली इनकी जो डेमाइस है, इनकी जो डेथ है वो थर्टी अगस्त 1877 को, यानी कि जब ये सिर्फ 21 साल की होती हैं, महज 21 वर्ष की आयु में कैलकाटा में ही, बंगाल में ही इनकी डेथ हो जाती है। That time Also India was a part of British Britain ठीक है? इनके जो फादर है Govind Chandra Dutt he was a famous scholar and linguistic ये भी पोइट्री लिखा करते थे। Her uncle Girish Chandra and one more relative Umesh Chandra Dutt were also writer इनकी फैमिली में सारे राइटर थे। हर कोई इनकी फैमिली में जो मोस्ट ऑफ़ है वो लिखा ही करते थे, किसी ना किसी चीज़ को क्रिएट किया करते थे। ठीक है नेक्स्ट है इनकी मदर जो है Kshetramani Dutt. She was such a pious and cultural lady यानी हिंदू माइथोलॉजी में बहुत विश्वास था क्योंकि हिंदू फैमिली से ही बिलोंग करती थी। तो बड़ी पायस बड़ी कल्चरल लेडी थी और उसके साथ साथ ये भी एक ट्रांसलेटर थी, यानी कि ये भी कविताएँ भी लिखती थी और उनको ट्रांसलेट भी किया करती थी अदर लैंग्वेजेस में। ठीक है, अब ये मतलब बड़ी अच्छी लेडी थी, इन्होंने बड़ी इनकी जो मदर है Toru दत्त की, वो पौराणिक कथाओं का अध्ययन करती थी, यानी कि जैसे हमारे यहाँ पर जो धार्मिक ग्रंथ है ऑलमोस्ट हर जो फीमेल है इंडिया में अभी के लेडीज़ में भले कम हो, लेकिन पहले की जो लेडीज़ थी उनको भले वो पढ़ी लिखी नहीं थी but they know all by heart. उनको सब वो मुँह जुबानी याद हुआ करती थी कहानियों के रूप में, गीतों के रूप में, कविताओं के रूप में। इंडियन माइथोलॉजिकल जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो कथाएँ हैं, जो मिथ्स हैं, जो रिचुअल्स हैं, वो इनहेरिटेडली ट्रांसफ़र होते रहते थे जनरेशन टू जनरेशन। भले ही आप पढ़े लिखे नहीं हो, पर आपको वो सुन सुनकर सुन सुनकर वो याद हो जाता था। तो इसकी मदर भी कुछ ऐसे ही थी, क्षेत्रमणि दत्त जी, जिनको बहुत सारी जो पौराणिक कथाएँ हैं, माइथोलॉजिकल स्टोरीज जो हैं वो पता थी। और इसी चीज़ को जो Toru दत्त है वो अपने पेरेंट्स से इनहेरिट करती हैं। ठीक है, इसी सारी चीज़ों को इन्होंने इनहेरिट किया है। अब यहाँ पर एक और बात कर लेते हैं। Her cousin Ramesh Chandra Dutt was also a writer and civil service servant too. इनके जो ब्रदर है, कज़न है रमेश चंद्र दत्त, ये भी एक बहुत अच्छे लेखक थे और सिविल सर्वेंट सर्विस सर्वेंट भी थे, यानी कि आईसीएस का उस टाइम पे एग्ज़ाम हुआ करता था, ब्रिटिशर्स ही इस कॉन्सेप्ट को लेकर आए थे। ठीक है, उस टाइम पे ये एक सिविल सर्वे सर्विस सर्वेंट भी थे इसके जो कज़न हैं। अब हम बात करते हैं सिबलिंग्स के, इनके खुद के भाई बहनों की। अरुदत्त एल्डर वन सिस्टर है, अबजू जो है वो मिडिल में है, इनका भाई है, और Toru दत्त खुद थर्ड नंबर पे थी, अपने माँ बाप की तीसरी संतान थी। From her mother she learn about the mythological glory of her motherland. ये बात हम अभी कर चुके हैं कि इस मदरलैंड के बारे में, जो भारत भूमि है उसके बारे में इन्होंने अपनी माँ से ही काफ़ी कुछ सुना था, काफ़ी कुछ सीखा था। ठीक है, अब देखते हैं आगे। अब इनके एक टीचर का नाम भी आता है बहुत बार, ये इंडियन क्रिश्चियन थे बाबू साहेब चंद्र, जिससे इन्होंने Toru दत्त ने इंग्लिश सीखी थी, फ्रेंच सीखी थी और संस्कृत भी सीखी थी। देखिए अठारह सौ छप्पन का जब टाइम है, आप सोच सकते हैं कि जब इनका बर्थ होता है उस टाइम पे देश में क्या हालात चल रहे थे। That was the time of revolution. अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में हमने सबने सुना हुआ है, सबने बहुत बार पढ़ा भी हुआ है। बहुत सारे ऐसे मेजर पर्सनालिटीज़ थी जिन्होंने उस मूवमेंट में पार्ट लिया था और अपनी लाइफ को देश के लिए कुर्बान भी किया था। तो उस टाइम पे जब इनका बर्थ होता है तो आप सोच सकते हैं कि क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी का काफ़ी प्रभाव जो है वहाँ पर देखने को मिलता है। अब एक और बात कर लेते हैं। उस टाइम पे ये इंग्लिश, फ्रेंच और संस्कृत सीखती हैं। एक और चीज़ है इनके बाद में आती है, after the early death of Aru Abju due to consumption tuberculosis होता है। इनके फैमिली में ही सबको ही कोई ना कोई प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से एक एक करके इसके भाई की डेथ होती है पहले, फिर इसकी बहन की डेथ हो जाती है और बड़ा डीप ग्रीफ में ये चली जाती हैं, जो इनकी फिजिकल और मेंटल हेल्थ दोनों को ही हार्म करता है। ठीक है, बड़ा एक होता है क्योंकि बहुत यंग थे दोनों तीनों भाई बहन और बड़ी छोटी छोटी एज में इनके लिए मतलब एक दुखद घटना एक के बाद एक होती रहती है परिवार में। अगर आपका कोई बच्चा बड़ा भी चला जाता है तो भी दुख होता है और बच्चे चले जाएं तो हद से ज़्यादा दुख होता है। I can feel the pain because हमारे साथ भी ऐसा हुआ है। Sorry. She spent most of her time on reading mythological stories and read by heart John Milton's Paradise Lost. ये मैंने इसलिए बताया आपको कि जो Toru Dutt है, जब इनके भाई की डेथ हो जाती है, फिर उसके बहन की डेथ हो जाती है, तो उस टाइम पे ये जो है ना माइथोलॉजिकल स्टोरीज़ में बहुत ज़्यादा अपने आप को इंगेज कर लेती हैं, सुनने में, पढ़ने में, इन चीज़ों पे लगी रहती हैं ताकि माइंड डाइवर्ट हो। और सही भी है कि अगर आप बहुत ज़्यादा पेन में हैं, बहुत ज़्यादा किसी ऐसी कंडीशन में है जहाँ पर आप खुद के इमोशंस पे कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तब आपको कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए ताकि आपका जो माइंड है वो डिस्ट्रैक्ट हो और आप कुछ नया सीखें। फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने जॉन मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट को रीड आउट किया और बहुत अच्छे से किया। She is among the founding figures of Indo-Anglian literature alongside Henry Vivian Derozio, Manmohan Ghosh and Sarojini Naidu. India के जो स्टार्टिंग प्रोमिनेंट लीडर्स कहे जाते हैं उनमें से ये एक हैं। फिर आगे देखिए, When Toru Dutt was six year old, the Dutt family converted to Christianity in 1862. 1862 में इनके जो फैमिली है वो कन्वर्ट कर लेती है क्रिश्चियनिटी में। Her mother initially resisted conversion but eventually became a practicing Christian as well. तो इनकी मदर जो है वो पहले इस चीज़ के लिए एग्री नहीं होती हैं, लेकिन बाद में वो भी इस चीज़ के लिए अच्छी इनकी प्रैक्टिशनर बन जाती हैं।
नेक्स्ट देखिए, it is said that they were first, uh, it is said that that they were the first Bengali family to visit Europe. Even she was the first Indian Bengali woman to visit Europe. In 1869 they left India. India में, अ, इंडिया से ये लोग चले जाते हैं 1869 में, यानी कि क्रिश्चियनिटी का इनके ऊपर इतना ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। ब्रिटिशर्स को देखते हैं, उनके रहन सहन को, उनका जो क्रिश्चियनिटी के जो यहाँ पर जो मिश-, अ, मिशनरीज आते हैं उनसे ये इतने ज़्यादा इम्प्रेस हो जाते हैं कि ये अपने आप को कन्वर्ट कर लेते हैं हिंदुइज्म से, अ, क्रिश्चियनिटी में। और उसके बाद they are said to be the first, uh, first ever Bengali family, uh, to visit in Europe, यानी कि पहली फैमिली होते हैं ये जो यूरोप विजिट करने जाते हैं। और Toru Dutt भी पहली ऐसी महिला मानी जाती हैं जो यूरोप जाती हैं। They stayed for 1 year in France, uh, where she went school at Nice. Nice में ये जाती हैं, वहाँ पर अपनी स्कूलिंग कंप्लीट करती हैं और उसके बाद में ये कुछ टाइम पर इटली और जर्मनी की विजिट भी करते हैं। ठीक है, जर्मनी भी ये लोग जाते हैं कुछ टाइम के लिए। Then they switch to England when where they stay for 3 years. और उसके बाद में जब ये वहाँ से आ जाते हैं, अ, फ्रांस में एक साल रह लेते हैं, उसके बाद में ये स्विच करते हैं कि इनको इंग्लैंड में ही रहना है और उसके बाद ये इंग्लैंड में आकर रहते हैं, 3 ईयर तक वहाँ पर रहते हैं। ठीक है, और, अ, इसके साथ साथ क्या है कि इनकी जो फैमिली है वहाँ पर ये क्या करती है Toru Dutt, Toru Dutt की जो फैमिली है वहाँ पर, अ, लंदन चली जाती है। उसके बाद में वहाँ पे वो फ्रेंच और इंग्लिश को बहुत अच्छे से सीख जाती है, बहुत ज़्यादा नॉलेज अच्छा, अ, वो, अ, गेन करती है वहाँ पर। और 1871 में, 1871 में इनकी जो फैमिली है वो कैम्ब्रिज में शिफ्ट हो जाती है और वहाँ पर ये विश्वविद्यालय में, वहाँ पर कैम्ब्रिज में, अ, जो यूनिवर्सिटी है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, वहाँ पर ये एडमिशन लेती हैं और वहाँ पर इनकी दोस्त बनती है मैरी मार्टिन, जो इनका, अ, जो इनकी फ्रेंड रहती है इंग्लैंड से आने के बाद भी। और इनके बाद में इनके बीच में लेटर कॉन्वर्सेशन हमेशा चलता रहता है और जो कुछ भी इंडि-, अ, इंग्लैंड से आने के बाद Toru Dutt फील करती है, अ, वो सारी चीज़ें, अ, ये उनको अपनी फ्रेंड को इसमें, अ, लेटर्स के थ्रू बताती हैं। यहाँ तक कि ये, ये भी बताती हैं कि जब ये इंडिया वापस आती हैं और जब ये, अ, कहीं जा रही होती हैं तो इनकी दा-, दादी के साथ भी अगर कोई होता है आस पड़ोस का, तो उनको उन, उनसे ये पूछते हैं कि अच्छा इसकी शादी कर दी है, तो ऐसी चीज़ों को लेकर वो बड़ा अजीब सा फील करने लग जाती हैं। ठीक है, तो काफ़ी, अ, अजीब सा इनको फील होता है। खैर इन सब के बाद हम बात करते हैं, she visited Italy and Germany too, वहाँ पर भी ये जाकर आती हैं। अब हम बात करते हैं, आ, इनकी, आ, एक और चीज़ आती है कि 1873 में जब इनका जो, आ, आ, जो फैमिली है 1873 में क्या है, वापस आ जाती है। 1873 में इनकी फैमिली जब वापस आ जाती है इंडिया और वापस राम बागान कलकत्ता में बस जाते हैं, तो ये अरु और, अ, जो इसकी सिस्टर है ये, अ, तोरू, दोनों अपने आप को मतलब, अ, पूरी तरह से, अ, पोइट्री के लिए समर्पित कर देती हैं। फिर थोड़े टाइम बाद में अरु भी, अ, टीबी से पीड़ित हो जाती हैं और इसी तरह से इनकी फैमिली को एक दूसरा हैरेसमेंट देखने को मिलता है। वो ये है, इनका जो फैमिली लॉस होता है वो होता है कि अरु की डेथ भी हो जाती है ट्वेंटी ईयर्स की एज में। अब तोरू बहुत ज़्यादा, अ, डिप्रेस फील करती है और उसके बाद अपने आप को पूरी तरह से डिवोट कर देती है। किस चीज़ के लिए ये डिवोट कर देती हैं अपने आप को Toru Dutt अपनी सिस्टर की डेथ के बाद में। अ, फ्रेंच लिरिक्स होते हैं, फ्रेंच लिरिक्स जो हैं उनका ये अनुवाद करती हैं और उसको एक, अ, लगभग 165 इसके अंदर छोटे-छोटे से जो लिरिक्स हैं, अ, उसको ये कन-, अ, फ्रेंच से इंग्लिश में ट्रांसलेट करती हैं और उसको नाम देती हैं A sheaf Gleaned in French Fields. 1876 में इसको पब्लिश करवाया जाता है। This is the only one creation created by Toru Dutt and it was the published same year. उसी स-, अ, मतलब इनकी डेथ हो जाती है 1877 में, हमने अभी पढ़ा था थर्टी अगस्त, अ, 1877 को 21 साल की उम्र में इनकी भी डेथ हो जाती है। और एक फैमिली के लिए बहुत बड़ा लॉस है कि एक एक करके उनके तीनों बच्चों की डेथ हो जाती है। It contains, uh, 165 poems, they are translated from French lyrics to English. और इसमें एक और, uh, uh, जो, uh, लिरिक है, जो एक, uh, कविता है, ए मॉन मेर, she composed herself. ये फ्रेंच ट्रांसलेशन नहीं है, it is created by Toru herself. Eight, एक और चीज़ आती है, 8 poems in these 165 poems are translated by her sister Aru Dutt. 165 जो पोएम्स हैं, जो फ्रेंच लिरिक्स थे, उनमें से 8 का ट्रांसलेशन इनकी बहन अरु दत्त करती हैं। एक और चीज़ हमें इम्पोर्टेंट देखने को मिलती है, 1878 में हालांकि ये पब्लिश होता है बियांका, द अनफिनिश्ड बियांका इसे कहा जाता है, the unfinished, the unfinished Bianca और द स्पेनिश मेडन। ये पोस्टथॉमसली लिखा जाता है। पोस्टथॉमसली क्या होता है? आफ्टर डेथ, यानी कि Toru Dutt की जब डेथ हो जाती है उसके बाद में इनके फादर को जब इनकी चीज़ों को कलेक्ट किया जाता है, घर में कमरों में देखा जाता है जाके, जब वो डीप ग्रीफ में होती है फैमिली भी, तो जब वो इनकी चीज़ों को देखते हैं, संभालते हैं, तब उनके सामने ये सारी चीज़ें आती हैं कि उनकी बेटी इतनी ब्रिलियंट थी कि उसने इतना कुछ लिखा और उसके बाद में इसके फादर जो है वो इसको प्रिंट करवाते हैं, ठीक है। और 1878 में बियंका द अनफिनिश्ड बियंका और द स्पेनिश मेडन नाम से ये नॉवल लिखा गया था, लेकिन इसको पब्लिश करवाया जाता है पोस्टथॉमसली, यानी इनकी डेथ के बाद में। इसी तरह से एक और नॉवल जो है, आ, ये जो है देखिए, फर्स्ट जो नॉवल है वो इंग्लिश में लिखा गया है और जो सेकंड नॉवल जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं ये फ्रेंच में लिखा गया है, ल जर्नल द मैडमो मैडमोविजल द अवर। ये इसकी प्रोनाउंसिएशन होती है, कुछ कुछ करेक्ट है, कुछ कुछ गलत है, मुझे भी इसकी एक्चुअल में प्रोनाउंसिएशन नहीं आती, सो सॉरी फॉर दैट। 1879 में ये दूसरा नॉवल जो है पोस्टथॉमसली अगेन पब्लिश करवाया जाता है, जो तोरू दत्त का खुद का लिखा हुआ है। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है जो हमारी इंडियन लिटरेचर के अकॉर्डिंग मोस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ में, स्कूल्स में, एन सी ई आर टीज़ में ये सब चीज़ें करवाई जाती हैं। तो अब हमारे जो इम्पोर्टेंट है वो ये आता है ancient ballads and legends of Hindustan, क्योंकि हमने पहले भी पढ़ा था कि तोरू दत्त की लाइफ के ऊपर इंडियन माइथोलॉजिकल स्टोरीज़ के कथाओं का जो है बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट रहता है। अपनी मदर से भी सुनती हैं, खुद भी पढ़ती हैं उन चीज़ों को, तो उसके छोटे छोटे कैरेक्टर, जो मेजर कैरेक्टर हैं या जो छोटे कैरेक्टर्स हैं उनको लेकर इन्होंने कुछ जो है पोइम्स को क्रिएट किया है, बैलेड्स को, जिसका ये एक कलेक्शन है। The ballads are composed and translated by Toru Dutt and these are adaptations from Sanskrit, क्योंकि उस टाइम पे संस्कृत के ही आपको ग्रंथ ज़्यादा देखने को मिलते थे, तो उसको उन्होंने पढ़ा था just because she had a good command over the three languages that of English, French and Sanskrit as well. तो संस्कृत से इन्होंने इनको चीज़ों को ग्रास्प किया, पढ़ा, उसको समझा और उसके बाद में उन्होंने उसको ट्रांसलेट किया है, ठीक है, क्रिएट किया है खुद ने। Some well remembered poems by her are here. उनकी कुछ इंपॉर्टेंट पोइम्स हैं, इस sea of foliage, a sea of foliage, the lotus, Sita, ये सब अलग अलग पोइम्स के नाम हैं। Near Hastings, Bagmari, Savitri, Battu, Sindhu, Lakshman, Dhruva, the royal ascetic and Hind, Prahlad, our Casuarina tree. अब हम कुछ एक पोइम्स के इनके बारे में बात कर लेते हैं जो मोस्ट ऑफ स्कूल्स में या यूनिवर्सिटीज़ में लगाई जाती हैं, that are of Lakshman, Sita, Our Casuarina Tree and Lotus. Lotus बहुत ज़्यादा फेमस है इनकी पोइम, उनके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। आइए बात करते हैं कैजुरिना ट्री के बारे में। This is an autobiographical poem. First of all इनके कज इनकी जो सिबलिंग्स की डेथ हो जाती है, लव्ड वंस होते हैं अरु एंड अब्जू, उनकी डेथ के बाद काफ़ी ग्रीफ में होती हैं, तब ये इसको लिखती हैं अपने घर के अंदर, जो इनका बहुत बड़ा जो घर होता है उसके अंदर एक बहुत बड़ा गार्डन है, उसको उसके अंदर इन्होंने बहुत टाइम अपना स्पेंड किया है, तीनों भाई बहनों ने खेले हैं, मस्ती की है, अपनी लाइफ को शेयर किया है। तो वो सारे एक्सपीरियंसेस को इन्होंने अपनी इन पोइम्स के थ्रू बताने की कोशिश करी है। This is an example of Dutt's romanticism, sensuousness and adaptation of beauty. पहली चीज़ रोमांटिसिज्म, क्योंकि ये खुद इंग्लैंड में और जर्मनी, इटली, फ्रांस वहाँ पर रह के आई हैं, तो वहाँ का जो रोमन रोमांटिसिज्म है उसका इनके ऊपर काफ़ी इम्पैक्ट था। तो और उसके साथ साथ कीट्स की सेंसुअसनेस की हमें यहाँ पर दिल, याद दिलाती है कि कैसे एक इन एनिमेट थिंग में भी कीट्स जो है वो जान डाल देते थे और ऐसा लगता है that it is also full of life. तो वैसे ही सेंसुअसनेस जो है वो यहाँ पर भी देखने को मिलती है इनकी पोइट्री में, and it is adaptation of beauty. Casuarina tree is the symbol of time and eternity of her uh, memories with her loving siblings. Uh, it is one of the finest nature poem in Indo-Anglian poetry. ठीक है, अब बात करते हैं लक्ष्मण पोइम के बारे में। It is a conversational poem based on the incident of creation of Lakshman Rekha by Lakshman. Lakshman poem में जो एक इंसिडेंट को लिया गया है रामायण के, कि कैसे जब मारीच मारीची जो एक राक्षस है जो हिरन गोल्डन गोल्डन डियर के रूप में आता है और उसके बाद में सीता जो है उससे फैसिनेट होती है और राम को कहती है कि प्लीज़ प्लीज़ मुझे ये गोल्डन डियर ला कर दो ताकि जब हम अयोध्या जाएं तो वहाँ पर उसके साथ बच्चे जो हैं वो खेला करें या फैमिली उसको देख के इंजॉय करे। तो इस वजह से वो राम उसको मना करते हैं, लेकिन सीता इंसिस्ट करती हैं और राम उसके मारीच जो गोल्डन डियर है उसके पीछे पीछे चले जाते हैं। फिर एकदम से जो मारीच जो है राक्षस जो है वो एक दर्द भरी आवाज़ निकालता है, पिटीफुल वॉइस में स्क्रीम करता है और ऐसा लगता है कि राम आवाज़ लगा रहे हैं। तो सीता जो है वो उस चीज़ से घबरा जाती हैं और उसके बाद वो सोचती हैं कि सच में कहीं राम किसी मुसीबत में तो नहीं है। तो वो लक्ष्मण को कहती है कि नहीं नहीं आप जाओ, आप जाओ भैया, आप अपने भाई को लेकर आओ, वापस लेकर आओ, कहीं पे भी ढूंढो जाकर उनको ढूंढो। लेकिन लक्ष्मण इंसिस्ट करते हैं कि नहीं ऐसा नहीं होगा, भैया किसी मुसीबत में नहीं होंगे, आप सेफ हो। लेकिन वो बहुत इंसिस्ट करने पर वो लक्ष्मण रेखा ड्रॉ करके जाते हैं। तो वो एक इंसिडेंट को लक्ष्मण पोइम में यहाँ पर Toru Dutt ने बड़े ब्यूटीफुली बताने की कोशिश की है। ठीक है, और अगर हम इसके बारे में मतलब अगर आप इसकी स्टार्टिंग लाइंस को भी अगर आप पढ़ते हैं ना इस पोएम की, तो आपको सच में इतना अच्छा फील होता है कि सच में ऐसा बड़ा ही अच्छी अच्छी लाइंस इसमें दी गई हैं, जैसे swift in decision, prompt in deed, brave unto rashness, can this be, यानी कि जो अपना निर्णय तुरंत ले लिया करता है, जो कार्य में इतना फुर्तीला है, ब्रेव अंटो रैशनेस, किसी भी विपत्ति में वो हमेशा बहादुर बन के खड़ा होता है। कैन दिस बी, क्या ये वो लक्ष्मण है? The man to whom all looked at need, कि is it my brother that I see, कि ज़रूरत पड़ने पर किसी को मतलब पुकारना पड़े, यानी कि तुम तो बिना किसी की मतलब पुकार पे भी दौड़े चले जाते हो किसी की भी सहायता करने, तो आज क्यों नहीं जा रहे हो अपने भाई को ढूँढने के लिए, उसकी हेल्प करने के लिए। तो ऐसी मतलब प्रोवोकिंग लाइंस है, बड़ा इंस्टिगेट किया जा रहा है सीता के द्वारा, तो वो बड़ी अच्छी अच्छी लाइंस इसमें बताई गई हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं सीता पोइम्स के बारे में। ये सीता माइथोलॉजिकल वाली सीता नहीं है। This poem deals with the cry and pain of a mother and her three children who are in a dark room where the mother tries to comfort her crying children. एक अंधेरे कमरे में एक माँ है अपने तीन बच्चों के साथ में, वो बड़े दुख महसूस कर रहे हैं, बच्चे रो रहे हैं, हालाँकि माँ को भी रोना आ रहा है, लेकिन वो उस बच्चों को उस टाइम पे कंफर्ट करने की कोशिश करने में लगी हुई है कि वो ना रोएं, घबराएं नहीं, वो उनके साथ है, ऐसा कुछ बताने की कोशिश की है। फिर है लोटस के बारे में हम बात करते हैं। Lotus is also a very beautiful sonnet which the poet, in which the poetess describe how lotus became the queenliest flower. फूलों की रानी कैसे बन जाता है एक लोटस फ्लावर, कमल का फूल कैसे बन जाता है, ये भी इंडियन माइथोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स को बताया गया। अगर आप ध्यान से देखें कभी भी कि जैसे ब्रह्मा जी हैं उनके हाथों में कमल का फूल होता है, जो सरस्वती जी हैं उनके हाथों में कमल का फूल होता है, जो भगवान विष्णु है जो शेषनाग शैया पर विराजित रहते हैं अपने लोक में, है ना, विष्णु लोक में, तो वो क्षीर सागर में जहाँ पर लेटे रहते हैं, है ना, तो वहाँ पर भी उनके हाथ में भी कमल का फूल दिखाई देता है। इसी तरह से हम देखते हैं कि कमल का फूल जो है बड़ा पायस दिखाया गया है, यानी कि यहाँ पर ये बताया गया है कि जो क्यूपिड है, क्यूपिड जो है, जो गॉड ऑफ लव है, वो once went to see Flora, see Flora the goddess of flower, फूलों की रानी जो है फ्लोरा, उसके पास जाता है। He requested her to give him the most beautiful flower. तो वो इच्छा रखता है कि हे माता, जो फ्लोरा है, देवी जो है गॉडेस, उनको कहता है कि तुम मुझे सबसे सुंदर फूल जो है दुनिया का वो मुझे दे दो। It would be queen of flower, जिससे मैं फूलों की रानी बना दूँ। तो फ्लोरा जो क्या करती हैं, उसे लोटस का फ्लावर देती हैं, और it was first among among the flowers, जो फूलों में सबसे पहले आता है। इसके अंदर लिली के फ्लावर की भी बात की गई है और उसमें रोज़ फ्लावर की भी बात की गई कि रोज़ का फ्लावर बहुत खूबसूरत है, बहुत ही फ्रेगरेंस इसमें अच्छी आती है, but it is always surrounded by thorns thorn से कांटों से घिरा रहता है। और वेयर एज लिली लिली का फ्लावर भी बड़ा प्यारा है, लेकिन उसके साथ एक प्रॉब्लम है कि वो एक ही दिन में मुरझा जाता है, यानी कि इतनी खूबसूरती है उसके अंदर भी, अट्रैक्ट करता है किसी को भी लिली का फ्लावर, लेकिन वो मुरझा जाता है। लेकिन अगर हम कमल के फूल की बात करें तो कमल का फूल जो है वो कीचड़ में खिलता है, है ना, मिट्टी में, पानी में खिलता है, लेकिन फिर भी वो उसके जो छींटे हैं गंदगी के वो उस तक नहीं आ पाते। तो सबसे ब्रिलियंट फ्लावर में कौन है? लोटस है। तो इस तरह से आज हम करते हैं आपको अलविदा Toru Dutt की सारी इन इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ में। फिर से एक तस्वीर खूबसूरत सी आप देख सकते हैं Toru Dutt की। और देखिए इनकी ड्रेस का जो ड्रेसिंग सेंस जो इनका दिखाया गया है, ये कॉर्सेट और जो ड्रेस है जो इंग्लैंड की जो फीमेल्स है वो उस टाइम पे पहना करती थी, वही इन्होंने भी जो एक लॉन्ग गाउन है कॉर्सेट वाला वो पहना हुआ है। और ये देखिए Toru Dutt की जब डेथ हो जाती है at the early age of twenty one, जब उनकी डेथ हो जाती है तो इनको भी दफनाया जाता है just because they have converted to Christianity, ठीक है। इनका यहाँ पे इनका जो है वो एक ग्रेवयार्ड में वहीं मणिकोटला वाला एरिया है जो वहीं पर एक ग्रेवयार्ड में इनको दफना दिया जाता है। तो आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye, and please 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 अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। Thank you so much.